तो एक ब्राह्मण था जगन्नाथपुरी का, उसने जगन्नाथ भगवान से प्रार्थना की और प्रार्थना करते हुए कहा, हे नाथ, एक संतान यदि मुझे हो जाए तो मैं आपको अर्पित करूंगा। तो उस ब्राह्मण के यहां पुत्री ने जन्म लिया। तो जगन्नाथ जी की प्रसादी मान करके ही उस पुत्री को लालन पालन करते थे। एक समय आने पर भगवान को अर्पित करने गए, बोले नाथ मैंने कहा था जो भी संतान होगी आपको अर्पित करूंगा, मेरी पुत्री को आप स्वीकार करो। तब श्री जगन्नाथ जी ने उस ब्राह्मण को आज्ञा दी और कहा कि हमारे परम भक्त श्री जयदेव वो वन में रहते हैं, गीत गोविंद लिख रहे हैं, आप उनको जाकर के अपनी बेटी का ब्याह उनसे करा दो। ब्राह्मण देवता जयदेव महाप्रभु के पास गए और जाकर के अपनी पुत्री का संबंध जयदेव महाप्रभु को कहने लगे, आप इनसे ब्याह कर लीजिए। तो जयदेव महाप्रभु ने कहा, देखो हमारे साथ ये रह नहीं पाएंगी। क्यों? जयदेव महाप्रभु इतने निष्किंचन थे, वो एक रात्रि एक वृक्ष के नीचे रहते तो कहीं उस स्थान से लगाव ना हो जाए इसलिए स्थान बदल देते, अगले दिन दूसरे वृक्ष के नीचे चले जाते, दूसरे वृक्ष के नीचे बैठते, वहां ज्यादा सुख लगने लग जाता तो तीसरे वृक्ष के नीचे चले जाते, कहीं मेरा स्थान के प्रति की लगाव, मतलब इतनी सूक्ष्मता थी उनके हृदय में कि स्थान के प्रति भी मेरी प्रीति ना हो, सारी प्रीति जगन्नाथ जी को ही मिले, बस उसका अधिकारी कोई और ना बन जाए। वैष्णव जन बंधुओं ऐसे बड़े बड़े क्रिया करते हैं। हमारे वृंदावन में एक बाबा रहते थे, वो बाबा गद्दा लाए और गद्दा में से रुई हुई निकाल के उसमें कंकड़ भर दिए और कंकड़ भर के उस पर बैठते थे। किसी ने कहा, बाबा ये कंकड़ भर के आप गद्दे पे क्यों बैठे हो? बोले, कंकड़ भर के भैया ये हमारे बैठे हैं ताकि भजन कर सकें, तो गद्दा पे बैठेंगे तो थोड़ी देर में आराम लगने लगेगा, आराम लगने लगेगा तो नींद आने लगी, नींद आएगी तो आलस आ जाएगा और उतनी देर के लिए भजन छूट जाएगा। कंकड़ का गद्दा है, इस पर पहली बात तो आराम नहीं मिलेगा, नींद नहीं आएगी, और जब बहुत अति हो जाएगी नींद की तो हम सोने का प्रयास करेंगे, लेकिन कंकड़ जो है वो चुभेंगे जगह जगह, तो थोड़ी बहुत देर नींद होने के बाद उठ जाएंगे, उठेंगे तो फिर भजन होगा। चौबीस घंटे में ज्यादा से ज्यादा भजन हो, इसलिए कंकड़ के गद्दे पे बैठते थे ऐसे महात्मा। और दुनिया के लोग हाथ में घड़ी पहनते, वो पैरों में घड़ी पहनते थे। उनसे पूछा किसी ने, बाबा आप पैरों में घड़ी क्यों पहनते हो? बोले, भैया गति का मूल्य इन पैरों को ही समझाना है, इसलिए हम पैरों में घड़ी पहन के रहते हैं। बड़े विचित्र महात्मा होते हैं भैया, क्या क्या आनंद करते हैं अपने आप को, बस विषय युक्त ना हो जाए इसलिए। हमारी आसक्ति, हमारा प्रेम, हमारा एक प्रकार से कहीं भी स्नेह ना हो जाए, इसलिए कितना बचा करके रखते हैं खुद को। हमारे पूज्य पिताजी महाराज के गुरुदेव अनंत श्री विभूषित श्री रामानुज प्रपन्नाचार्य गुरुजी महाराज हमारी माँ बताती हैं कि उनकी प्रसादी माँ बनाती थी या कोई ब्रह्मचारी ब्राह्मण बनाता था, तो ज्यादा अच्छी रोटी बन जाती थी तो गुरुजी उसको पानी में बोर देते थे। जैसे बढ़िया कुरकुरी फूली फूली रोटी बना दी तो गुरुजी उसको पानी में बोर देते और पानी में गीला करके उसका रूप बिगाड़ के तब पाते। सब्जी ज्यादा बढ़िया बन जाती तो उसमें नींबू निचोड़ देते, दही डाल देते, उसका रूप बिगाड़ते। उनसे कहते गुरुजी आप ऐसा क्यों करते हैं, आप रोटियों को पानी में बोर देते हो, सब्जियों में नमक दही डाल देते हो। तो बोले भैया हम एक ग्रास खा के देखते हैं, ज्यादा स्वादिष्ट लगता है जीव को तो फिर हम बिगाड़ते हैं ताकि जीव को स्वाद ना आवे। क्यों? जीव को स्वाद आएगा तो स्वाद की आसक्त हो जाएगी जीव, बार बार उसको फिर स्वादिष्ट ही चाहिए होगा। मैंने कहा बताओ देखो किस स्थिति के महात्मा। हमारे पूज्य पिताजी बताते गुरुजी के हम कपड़े अगर प्रेस करवाते थे, कलप लगवा देते, बढ़िया बिल्कुल स्ट्रेट कपड़े हो जाते, तो गुरुजी के सामने रखते थे तो गुरुजी जबरदस्ती उसको कुआं में फेंकते और उसको बिल्कुल बिगाड़ के निकाल के फिर निचोड़ के दुखा के जब वो सरबट हो जाती पूरी तब पहनते उसको। क्यों? बोले अच्छे वस्त्र पहनेंगे तो देह को देह को आदत हो जाएगी अच्छा पहनने की। और कहीं इसी रूप में हमारी आसक्ति ठाकुर जी से विमुख हो गई तो हम क्या करेंगे? एक ही जन्म मिला है, एक ही जीवन मिला है, इसको गंवाना नहीं है भैया। बताओ हम इतना विचार करते हैं कभी? हमने तो जो कपड़े कल पहने आज पहनने में हमको शर्म आ जाती है। हमारा बढ़िया है, धोती बगलबंदी सफेद है, एक भी तीन बार पहन ले तो किसी को क्या पता। हाँ, बाहर तो हम कुछ भी पहने, बिना कथा के कुछ भी धारण करें, कथा में तो सफेद ही पहनते हैं, एक ही भेष रहता है, ज्यादा श्रृंगार लेपा पोती कुछ नहीं, एक तिलक लगाया बैठ गए कथा में आके चुपचाप, कोई ज्यादा आडंबर नहीं। क्यों करेंगे तो शरीर उसका आदी हो जाएगा और आदी हो गया तो भगवत विमुख हो जाओगे। भगवत सन्मुखता बनी रहे उसके लिए संसार की छोटी से छोटी वस्तु के प्रति भी हमारी आसक्ति ना हो, इसका विचार करते हैं संत महापुरुष। तो जयदेव महाप्रभु बोले भैया हम विवाह नहीं करेंगे। क्यों? हमारे प्रेम के अधिकारी केवल जगन्नाथ हैं, हम वो किसी और को नहीं दे सकते, या तो जगन्नाथ या जगन्नाथ का प्रसाद। ब्राह्मण बेचारे रूठ के आगे जगन्नाथ जी के पास, बोले वो तो मना कर रहे हैं, वो तो स्वीकार ही नहीं कर रहे, वो तो एक पेड़ के नीचे एक दिन रहेंगे ऐसा बोल रहे हैं, हम उनका जीवन बड़ा कठिन है, मेरी पत्नी कैसे रहेगी? तब जगन्नाथ जी ने बोला उनको जाके कहो ये आपकी पुत्री है ऐसा मत कहना, यह कहना जगन्नाथ जी का प्रसाद है, इसको स्वीकार करो।
और उनको जाके बताना कि आपने हमसे इस पुत्री को मांगा था और इस पुत्री का जन्म हम चाहते तो पुत्र देते आपको, लेकिन पुत्री दी ही इसलिए ताकि ये जाके हमारे जयदेव की भक्ति का और वर्धन करे। तब ये बात जाकर के जब जयदेव महाप्रभु को बताई, तब महाप्रभु जी ने उस पत्नी के साथ में विवाह किया, उनकी पुत्री के साथ। लेकिन उसके बाद भी इतने निष्किंचन रहते थे, पत्नी कुटिया में रहती, महाप्रभु चार पांच पेड़ दूर कहीं जाकर के बैठे रहते, कहीं मेरी आसक्ति ना हो जाए। ये बात मैंने क्यों सुनाई बंधुओं? दो बातें इससे सिद्ध हुई। पहली बात तो छोटी से छोटी वस्तु में हमारी आसक्ति हो ही सकती है, इसमें कोई विचार वाली बात नहीं है। भागवत में कथा आती है, भरत जी महाराज पूरा कुल छोड़ के चले गए, करोड़ों की संपत्ति छोड़ के गए, पत्नी बच्चे छोड़ के गए, लेकिन आसक्ति कहां हो गई? हिरण के बालक में। आसक्ति कहीं भी हो सकती है, आसक्ति कहीं भी हो सकती है, तो फिर तो जगन्नाथ में भी हो सकती है, तो क्यों ना उसी में ही करें हम। जब आसक्ति कहीं भी हो सकती है तो श्री जगन्नाथ जी में क्यों नहीं हो सकती? उनमें करो। वास्तव में बंधुओं, भक्ति की चरम उत्कृष्ट यदि स्थिति है तो वो आसक्ति जगन्नाथ के प्रति, महा महाप्रभु के प्रति आसक्ति। बिना देखे नयन तरसें, बिना कथा सुने कान तरसें, बिना भोग के जीव तड़पे, बिना मिले हृदय तड़पे। दर्शन को नैना तपे, वचन सुनन को कान, मिलवे को हियरा तपे हिय के। ऐसे कितने वैष्णवों को मैं जानता हूं, नाम नहीं लूंगा, अभिमान हो जाएगा उनको। कितने वैष्णव हैं, उनका लाखों का काम छूट जाता है, लेकिन फिर भी प्रयास करके कथाओं में पहुंचते हैं। क्यों? क्योंकि तड़प रहे हैं ठाकुर जी की कथा सुनने को, उनसे मिलने को, हमारे लाल जी को देखने को। सब काम छोड़ छाड़ के आ जाते हैं। तब मन में लगता है भाव, मुझे अंदर ही अंदर प्रसन्नता होती है, देखो इनकी भक्ति पुष्ट हो रही है, लाल जी के बिना रह नहीं पा रहे हैं। हमारी लगातार कथाएं होती है ना, तो मन में विचार आता है, हे लाल जी अब तो छुट्टी दिलाओ, दो चार दिन घर रहें, आराम करें। अभी लगातार हमारी इतनी कथा चल रही है कि हमारी गर्दन पीछे से अकड़ गई है, ऐसे देख रहा हूं मैं इधर उधर भी, पूरी अकड़न आ गई है, इतनी कथाएं चल रही हैं। लाल जी से प्रार्थना करेंगे, हे लाल जी घर ले चलो, अब तो दो चार दिन आराम करें। और जैसे ही ठाकुर जी दो चार दिन के लिए घर ले जाते हैं तो फिर यूं कहते हैं अब कथा करवाओ, मन नहीं लग रहा, बिना कथा के जीव तड़प रही है, बिना आपके वैष्णवों को कथा सुनाए नेत्र तड़प रहे हैं। तो ये स्थिति होना, ये भक्ति की चरम स्थिति को दर्शाती है। जैसे हमारी इंद्रियां पानी के लिए, भोजन के लिए, सामान्य वस्तु के लिए तरसती हैं, ऐसी इंद्रियां ठाकुर जी के लिए तड़पें। तो जानो कि स्थिति अब आ रही है।
तो इसी प्रकार कर्दम ऋषि ने भी भगवान से ऐसी पत्नी की कामना की जो पत्नी भक्त हो, वैष्णव हो। भगवान ने कहा हम तुम्हारी भक्ति से इतने प्रसन्न हैं कर्दम ऋषि, चिंता मत करो, तुम्हारा तुम्हारा देवहूति नाम की कन्या के साथ विवाह होगा जो मेरी तुम तुम्हारे समान भक्त है, और तुम्हारे यहां जो संतान होगी ना, उन संतानों में एक पुत्र के रूप में मैं ही तुम्हारे यहां आऊंगा। बंधुओं।